नमस्कार दोस्तों, गुड मॉर्निंग। आज के मॉर्निंग अपडेट में आपका स्वागत है। आज है 11 जुलाई 2024, बृहस्पतिवार का दिन। शुरुआत करते हैं कल के मार्केट से। अगर हम कल का मार्केट देखें तो कल का मार्केट जो है हल्की सी गिरावट के साथ बंद हुए हैं। तीनों ही Nifty के इंडेक्स आधी आधी परसेंट की गिरावट है। Nifty में तकरीबन 0.45, Bank Nifty में 0.72 और फिन Nifty में तकरीबन 0.27 परसेंट की गिरावट है। वहीं अगर हम इंडिया विक्स देखें तो इंडिया विक्स अभी भी स्टेबल है, इसमें तकरीबन एक परसेंट की बढ़त हुई है और अभी ये चौदह दशमलव चार पे ट्रेड कर रहा है। तो मार्केट में वोलेटिलिटी कम रहने की आशा है इसके हिसाब से। अगर हम यूएस मार्केट का हाल देखें तो देखिए अभी जो ट्रेंड है वो बुलिश ही है, काफ़ी टाइम से बुलिश चल रहे हैं। मार्केट अभी भी पॉजिटिव है, नैस्डैक और एस एन पी दोनों पॉजिटिव में चल रहे हैं। डाउ जोन्स में बहुत माइनर करेक्शन है। वहीं अगर हम यूरोपियन मार्केट देखें तो यहाँ पे बियरिश ट्रेंड है, सिर्फ जर्मनी के बाजार में बुलिश ट्रेंड है। अगर आप देखेंगे यूरोपियन जो आपका यूके का मार्केट है और फ्रांस का मार्केट है, इसमें तकरीबन एक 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 परसेंट की बढ़त हुई है, लेकिन यहाँ पे अभी भी सेंटिमेंट नेगेटिव है because of election result. और एशियन मार्केट की बात करें तो लगभग आपको मोस्टली ट्रेंड जो है बुलिश दिखाई देंगे, सिर्फ हैंगसेंग और आपका थाईलैंड का बाजार है और शंघाई कंपोजिट, ये आपको बेरिश ट्रेंड में दिखाई देंगे। बाकी अगर आप देखेंगे लगभग सारे ही मार्केट अभी पॉजिटिव में ट्रेड कर रहे हैं। अगर टॉप गेनर स्टॉक की बात करें जिन्होंने कल अच्छा खासा गेन किया है तो Asian Paint, SBI life insurance, Divi lab, Britannia industry और ग्रासिम इंडस्ट्री है। एशियन पेंट में तकरीबन तीन परसेंट की बढ़त थी, एसबीआई वहीं दो परसेंट की बढ़त के साथ कल बंद हुआ। और अगर हम वॉल्यूम देखें तो सबसे ज़्यादा वॉल्यूम इसमें एशियन पेंट्स में था। वहीं हम देखें जो स्टॉक जिनमें सबसे ज़्यादा गिरावट हुई थी तो उसमें Mahindra and Mahindra, Tata steel, Hindalco, TCS और हीरो मोटोकॉर्प। मोस्टली इसमें जो है ऑटोमोबाइल कंपनियां थी। और सबसे ज़्यादा गिरावट जो हुई थी वो हुई थी महिंद्रा एंड महिंद्रा में तकरीबन साढ़े छः परसेंट की गिरावट। उसके बाद माइनर प्रॉफिट बुकिंग है टाटा स्टील, हिंडाल्को, टीसीएस और हीरो मोटोकॉर्प में। वॉल्यूम भी देखें तो सबसे ज़्यादा टाटा स्टील में था। अगर हम स्टॉक देखें जिन्होंने 52 वीक हाई बनाया है तो CAMS service, Glenmark pharma, Britannia industry, Grasim industry, Aurobindo pharma. Glenmark को एक पेटेंट मिला है तो उसके कारण ये पॉजिटिव न्यूज़ है, तो इसने 52 वीक हाई बनाया है। अगर हम 52 वीक लो में देखें तो कोई स्टॉक नहीं है। वहीं अगर हम देखें सबसे ज़्यादा वॉल्यूम जिन स्टॉक्स में ट्रेड किया गया उसमें टाटा स्टील, लेकिन इसमें प्रॉफिट बुकिंग आई है, तकरीबन दो परसेंट की गिरावट थी। H D F C bank, O N G C, I C I C I bank और N T F, N T P C. अगर हम F I D I data देखें तो कल एफ आई आई ने भी बाइंग की और डी आई आई ने भी बाइंग की। और अगर आप लास्ट पाँच सेशन का देखें तो दोनों में ही नेट नेट दोनों बायर रहे हैं। सिर्फ डी आई आई ने जो था दो दिन यानी कि सात तारीख को, पाँच तारीख को और चार तारीख को सिर्फ प्रॉफिट बुकिंग की थी। अदरवाइज आप देखें नेट नेट बायर ही है। डी आई आई ने ज़्यादा खरीदारी की है, एफ आई आई ने as compare to D I I थोड़ा कम खरीदारी की है।
<clears throat> वहीं अगर हम स्टॉक्स देखें जो न्यूज़ में है तो पावर ग्रिड में देखें तो इन्होंने फंड्स बोरो करने के लिए प्लान किया है डोमेस्टिक बॉन्ड के थ्रू सोलह हज़ार करोड़। आरती इंडस्ट्री ने डिविडेंड किया है अप्रूव, तो आप इस पर भी नज़र बनाए रख सकते हैं। जाइडस लाइफ साइंसेस को जो है यूएस मार्केट से एक हार्ट फेलियर का टैबलेट का जो है आपको यहाँ अप्रूवल मिल चुका है और ये टैबलेट जो है अहमदाबाद में मैन्युफैक्चर होगी, तो आप इस स्टॉक में नज़र बनाए रखते हैं because US market से रेवेन्यू अच्छा आने के चांसेस है। वहीं अगर हम एलआईसी का देखें तो एलआईसी को जी असम ट्रिब्यूनल से जीएसटी का नोटिस मिला था, इसके अगेंस्ट जो है एलआईसी ने अपील किया है। अब देखते हैं ये पॉजिटिव रहता है नेगेटिव रहता है एलआईसी के लिए, because अगर डिसीजन नेगेटिव आया तो थोड़ी सी गिरावट आ सकती है स्टॉक में। वही अगर हम सूला वाइन यार्ड का देखें तो इनका रेवेन्यू जो है हाईएस्ट एवर है उनके पूरे लाइफ टाइम में, तकरीबन टोटल नेट रेवेन्यू एक सौ उनतीस करोड़ का है। तो आप ये खबर भी देख सकते हैं, ये पॉजिटिव रहने वाली है। वहीं आईआरबी इंफ्रास्ट्रक्चर की बात करें तो इनका टोल रेवेन्यू बढ़ा है तक पैंतीस परसेंट की बढ़त के साथ तकरीबन पाँच सौ सत्रह करोड़, तो ये भी पॉजिटिव न्यूज़ है स्टॉक के लिए। वहीं अगर हम जेटीएल इंडस्ट्रीज़ की बात करें तो इनका नेट प्रॉफिट जो इक्कीस परसेंट से ग्रो हुआ है। आईपीओ अभी कोई लिस्टिंग है नहीं। ऑप्शन चेन डेटा की बात करें तो कल जो Nifty था वो तकरीबन चौबीस हज़ार तीन सौ चौबीस के लेवल पे बुल नोट पे बंद हुआ था और अभी जिसका पहला रेजिस्टेंस है वो तकरीबन चौबीस हज़ार चार सौ छिहत्तर पे है और पहला सपोर्ट जो है चौबीस हज़ार एक सौ सत्तावन पे है। वहीं अगर हम देखें आप तकरीबन चौबीस हज़ार दो सौ इकतीस के लेवल पे जो है आप यहाँ पे अलर्ट हो जाइए, because इसके बाद जो भी है आप लॉन्ग पोजीशंस जो है चौबीस एक सौ तिरालीस के बाद जितनी भी है यहाँ पे सेलिंग बहुत ज़्यादा आने के चांसेस है, because Nifty already काफ़ी हाई है और बुल रन में चल रहा है, तो तकरीबन चौबीस हज़ार एक सौ तिरालीस में आपको सेलिंग देखने को मिल सकती है और काफ़ी भारी सेलिंग आने के चांसेस हैं। वहीं अगर आप Bank Nifty की बात करें तो तकरीबन बावन हज़ार एक सौ अस्सी में बंद हुआ था और इसका जो पहला रेजिस्टेंस है वो तकरीबन है बावन हज़ार चार सौ तिरपन और पहला सपोर्ट है बावन हज़ार। तो आप इन डेटा पे नज़र बनाए रख सकते हैं। और मार्केट मोस्टली आज वैसे फ्लैट टू नेगेटिव खुलने के चांसेस है because profit booking होगी, तो आप इसको देखते हुए ही ट्रेड कीजिएगा। धन्यवाद।